सब्सकारब करें अपने YouTube चैनल लानामोट मेडिसिन को और बैल आइकन दबाएं लेटेस नोटिफिक्सिन पाने के लिए स्वागत है दोस्त लिए फिर से ही आपके अपने YouTube चैनल लानामोट मेडिसिन में जहां आप आथे दवाईयों के बारे में समपुन जानकारी दोस्तों आज क्या वीडियो फिर से आपके लिए इस्पेसिल होने वालो और आप ही की डिमांड में ये वीडियो बना रहा हूँ यूज को विस्तार से साथ ही साइड इफेक्ट में आपको बताऊंगा कौन-कौन से साइड इफेक्ट गातक है जो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर सकते हैं कि डोज क्या रहती है रोमोटेग्स तरिटीश में क्या इसकी डोज दी जाती है और वीडियो के लाज़नेंगे कौन-कौन से मरीज जो इस दवा को नहीं ले सकते हैं इसके Contra Indications क्या है यह सभी बात इस वीडियों जानेंगे से वीडियो को पूरा देखे जिसे संफून जानकारी आपको सलफा सालाजीन टेबिलिट की बार मिल सके हैं साथ ही वीडियों जोर से लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब करना नहीं बूलें मैं हूँ आपका दोस्मोहीत और आप देखरें अपना इडिव चैनल अबूट मेडिसीन चलिए आसे कुछ नहीं सिखते हैं हलो फ्रेंड्स नमसे दोस्तों सलफा सालाजीन एक इम्मिनो सप्रेसेंट मेडिसीन ने जिसे स्पेशियल परप्रस सलफोनॉमाइड ग्रूप में भी रखा गया है और इसे एंटी रूमोटाइड ड्रग भी कहते हैं सलफा सलाजीन के जो कार्यप पर्णा लिक्यूम चलिर नहीं है लेकिन प्रस्तावित कार्यप तरह में आपको बता दूझ सलफा सलाजीन जो प्रस्टा ग्लेंडीन से उनको aint हीविट करता है जिस निस जग्रैंसे इंट्स शेटैन में आथे और 2 को टुग्रों थे ता तो इस तरह से अपना बोडी में काम करता है इसी कारण साफ को यह मिलेगा सल्फा सालाजिन आपको 500 मिलेगा तदह आप 1000 मिलेगा जैसे एक ग्राम भी कहते हैं इन दो स्ट्रेंद में मार्केट ही मिल जाता है साथी सेडियूल एच की होने के कारण आपको सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर ही लेने की इसकी एडवाईज दी जाती है इसके वगएर आप नहीं ले दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है सल्फा सालाजिन दवा का जंडिक नाम है इस नाम से कई जगाओ पर मिल जात गा और जो पन्च में लिगाम की टेपलेट है उसके लिए कुछ बह न लिखा जाएगा तो सार्गस टेपलेट सारो टेपलेट सालाजा की ज़र्ट आप यह उसकी कुछ फ्यवप्लेर ही मैंने अपको बताई है औरुछ सकता हैं इसके अला को दूसरी ती बात के बहुत हो क्योंकी जो प्राइड नेंद रहती है साथ ही जो सब्षाब मेल जाते हैं तो इन सभी ब्राइड की बात की टेबलेट है जो वन ग्राम की टेबलेट है यह आपको 10 रुपे से लगा कर 12 रुपे में प्रती टेबलेट मिल जाती है यह आप इसको ओनलेंग खायते हैं तो कुछ नात के अंदर जो ले रहें इनर ले रहें वहां पर स्वेलिंग आ जाती इंफ्लमेशन हो जाता है जिस कारण से व्यक्ति को दस्त लगती है उसको बुखार आ सकता है इस्टूल के साथ में उसको कई भार खून भी आ सकता है पलविक एरिया में मरोड आना ताथा पलविक एर लाजीन टेबलेट है डॉक्टर दरा प्रिस्काइब की जाती है इसके अगले यूज की बात करें तो यह रूमोटाइड अर्थ्राइट इसको भी ठीक करने के लिए प्रयोग में लाए जाता है जो कि एक ओटो इम्यून डिसोडर है और यह जोएंट का डिसोडर है जिसमे वेक्ति के जो अंगुलियां है या कलाई है इसमें वेक्ति के जो जोएंट से वहां पर सुजन आ जाएगी दर्द यहां पर रहेगा अकडन हो सकती है साथी गर्म यहां पर मैसूस उसको हो सकता है इस समय एजी फास्ट लाइन थेपी सल्फासलाजीन टेबलेट डॉक्टर प्रिस्काइब की जाती बहुत ही अच्छा रिजल्ट है डॉक्टर की चोईस ऑफ मेडिस है रूमटरी अर्थराइटीस के लिए साथी यह जो सल्फासलाजीन है इसमें काम करता है तो दोस्तों एक और मैं इसमें बताना चाहूंगा जो कि मीतो ट्रेक्सेट है और रूमट की बार में जान सकते हैं दोस्तों यह मैंने यूज जो यूज बताएं हो सकता है इन यूज के अलाव अभी किसी और बीमारी में डॉक्टर अपने एक्स्वियोंस के अनुसार इस दवा का प्रियोग ले दोस्तों अब यूज जाने के बाद बढ़ लेते हैं इसके साइड टरफ यदि किसी व्यक्ति को साइड इफेक्ट होते हैं तो क्या क्या उसको हो सकते हैं जो कौन व्यक्ति को भूक कम लगना सीरदर्द होना नोजय रहना सणलाइट में उसकी सेंसिटिवीटी बढ़ जाना इसकीं रेश्स हो जाना साथ ही उसको लिवर में प्रॉब्लम रह सकता है और steven johnson syndrome नाम की बीमारी उसको लग सकती है जिसमें विक्तिक जो इसकी ने वो छिलने लग जाती है वहाँ पर बिलिस्टर फफोले होने लग जाते हैं और आखे भी उसके लाल रहती है यह इसके कुछ गातक को दूस परिनाम है जो मैंने आपको बता है यदि यह यह तो तुरंत इस दवा को लेना बंद कर अपने डॉक्टर से मिले जिससे की फर्दर टीटमेंट आपको दिया जासे के और फ्यूचर में सलफासलाजीन टेबलेट आपको नहीं दी जाए वीडियो के आगे पार्ट में दोस्त हम बढ़ लेते हैं इसकी डूज की तरफ कितनी इसकी डूज दी जाती जो जनरल रोज एसकी एक ग्राम से लगाकर दो ग्राम प्रफिदिन डिवाइड्टे डोज में दी जाती इस सुबह जाने के बाद में लिया जाता है और यह जो दवाह समयनेता है आपको बारा हफते है बारा हफते से ज़्यादा भी डॉक्टर अगर आवशे महसूस करें तो आपको दे सकता है और इस दवा को प्रेग्नेंसी में सिफ बताया गया है और साथ ही दूस साल से छोटे बच्चे को सलफासालाजीन नहीं दी जाती है अब रूमाटेर अर्थराइटिस म भाद मैं मेंटरन फेर की यूब में दिया जाता है पहले हफते में 500 mm ऐब छ आने के रोज catch साम को दी जाएगी इस तरह ग्रेजुली इसको बढ़ाए जाता है और चोते हफ़ते के बाद में रेगुल इसको मेंटें तेरिपी गरूप में जितनी पैसेंट को नीड होती है जितना डॉक्टर मानता है उसके एकोर्डिंग पैसेंट को देते रहते हैं और इस तरह इसको लिए जाता है और इस टेबरेट को सीरे值 अब साईटरेंद को दोक्रम को दोक्टर ने कीए तो आप किसी भी शूरुत में रूमाटर साइटराटी सेन किसी भी नहीं है क्योंकि इसीमें जॉंसन डिजीज जिसमें जो आपकी स्किन है वो छिलने लग जाएगी उसमें ब्लिश्टर हो जाएंगे जैसे कर आप इसकीन पर देख पा रहें इतनी गातक साइड इफेक्ट आपको हो सकता है अगर आप इसको मन से लेते हैं तो मेरी सला है दोस्तों इस टेबलेट को आप कि चैन में भी कुछ अवरोध ऑस्रक्षन हो लिवर डिजीज किसी को हो किड़नी डिजीज किसी को साति इस्किन रिलेटेड कुछ इन्फेक्शन या सकिन के कुछ डिजीज या ऐलर्जी किसी को हो तो यह दवा उस व्यक्ति को नहीं दी जाती साथि यदि इन सभी परिषा का सामना नहीं करना पड़े तो यह बात इसे तोर्चे आप ध्यान रखें और इसे के साथ मैंने कंप्लीट इंफोर्मेशन सलफा सालाजीन टेबलेट के बाएं आपको बता दी है जो कि रूमोर अर्थराइटीस और आई बीटें के लिए बहुत बहतरीन दवा है उम्मीद कर सब्सक्राइब करते हैं इसे जरूर दबाए जो आने वे लिए वीडियो के नाटिफिकर्शन सबसे पहले आपको मिले सबसे पहले में देख पाएं आप ते अपने दोस्त मोहित आदिक साथ देख रहे हैं तो आपने यूटीब चैनल लड़ाबोट मेडिसीन थैंकियो फ् स्बसक्राइबस